आम उदा ही कारेग्रम में हिस्ता लेने के लिए पहुंच चुके हैं, सीधिय तस्वीर है आपको लोग सकतम हैं आपको आप सिल तायं ओश दो नश बटनी झाल, होते लंट झाल. झाफ्या बटी वस्परों! लुझा वोग्ण शोग भूजा, बादके नहां बिस्वाओा है, रहां भूगा झारी दोग्टरों दोगना, प्राष्मारी हुआ। स्वाश्य स्क्राव प्रिक पिस्वाँ आवाई विंध्य हिमाचल यमुनादंगा उचल जल धितरंगा तवशुभ नामे जागे तवशुभ आशिष मागे गाहे तव जयताथा जयत желर नमंझत दणात जयत जयते अलड़ बारत मता कि भारत मता की वंडे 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 आप सभी अपना स्थान ग्रहन कर सकते हैं अब हम सादर आमंत्रित करते हैं हमारे माननीय राजदूद श्री विने कुमार जी को कि वह यहाँ पर पधार कर हमारे आदरनिये माननीय यश्यस्री प्रधानमंत्री श्री नरेत्र मोदी जी को संबोधन के लिए आमंत्रित करी धन्यवाद मौस्कों में भात्य समाज बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन कर रहा है आपको प्रधानमंत्री जी नौ साल के बाद भारतिय समुदाय मौस्कों में आपको पाकर बहुत ही भाव विवल है और आपके आशिरवचन का पिक्षित है प्रधानमंत्री जी मैं आप से विनम्र आगरह करता हूं कि आप अपने आशिरवचन से भारतिय समाज को कृतार्थ करें धन्यवाद नवश्कार प्रेट मस्क्वा काग देला आपका ये प्रेम आपका ये स्ने आप में यहां आने के लिए समय निकाला मैं आपका बहुत बहुत आभारी हूं मैं अकेला नहीं आया हूं मैं मेरे साथ बहुत कुछ लेकर के आया हूं मैं अपने साथ हिंदुस्तान की मिट्टी की महक लेकर के आया हूं मैं अपने साथ एक सो चालीस करोड देश वासियों का प्यार लेकर के आया हूं उनकी शुब कामनाएं आप के लिए लेकर के आया हूं और ये बहुत सुखद है कि तीसरी बार सरकार में आने के बाद इंडियन डायस्पोरा से मेरा पहला संवाद यहां मोस्को में आपके साथ हो रहा है बसे साथियों आज नव जुलाई है और आज की यही दिन मुझे शपत लिये पुरा एक महिना हुआ है आज से ठीक एक महने पहले नव जुन को मैंने तीसरी बार भारत के पी एम पद की सपत ली थी और उसी दिन मैंने एक प्रण किया था मैंने प्रण किया था कि अपने तीसरे टम में मैं तीन गुनी ताकत से काम करूंगा तीन गुनी रप्तार से काम करूंगा और ये भी एक संयोग है कि सरकार के कई लक्षों में भी तीन का अंक छाया हुआ है सरकार का लक्ष है तीसरे टम में भारत को दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी एकोनमी बनाना सरकार का लक्ष है तीसरे टम में गरीबों के लिए तीन करोड आवास बनाना तीन करोड घर बनाना सरकार का लक्ष है तीसरे टम में तीन करोड लखपती दिदी बनाना शायद आपके लिए यह शब्द भी नया होगा भारत में जो विमेंट सेल्फ हेल्प ग्रूप चल रहें गाउं में हम उनको इतना एंपावर करना चाहते हैं उतना स्कील डवलप्मेंट करना चाहते हैं इतना डाइवर्शिप केसन करना चाहते हैं कि हम चाहते हैं कि मेरे तीसरे टम में गाउं की वो जो गरीब महिलाएं है उसमें तीन करोड महिलाएं लखपती दिदी बने याने उनकी सालाना इंकम एक लाख रुपिय से ज़्यादा हो और हमेशा के लिए हो बहुत बड़ा लक्ष है लेकिन जब आप जैसे साथियों के आशिरवाद होते हैं तो बड़े से बड़े लक्ष बहुत आसानी से पुरे भी होते हैं और आप सब जानते हैं आज का भारत जो लक्ष ठान लेता है वो पूरा करके ही रहता है आज भारत वो देश है जो चंद्रयान को चंद्रमा पर वहाँ पहुचाता है जहां दुनिया का कोई देश नहीं पहुच सका आज भारत वो देश है जो डिजिटल ट्रांजेक्शन का सबसे रिलाइबल मॉडल दुनिया को दे रहा है आज भारत वो देश है जो सोशल सेक्टर की बहत्रीन पॉलिशिस से अपने नागरिकों को एमपावर कर रहा है आज भारत वो देश है जहां दुनिया का तीसरे सबसे बड़ा स्टार्ट अप इकोसिस्टिब है मैं जब 2014 में पहली बार आप लोगों ने मुझे देश की सेवा करने का मोका दिया तब कुछ सैंक्रों में स्टार्ट अप हुआ करते थे आज लाखों में है आज भारत वो देश है जो रिकॉर्ड संख्या में पैटेंट फाइल कर रहा है रिसर्च पेपर पब्लिस कर रहा है और यही मेरे देश के युवाओं का पावर है वही उनकी शक्ति है और दुनिया भी हिंदुस्तान के नवजवानों की टैलेंट को देखकर अचम्भिद भी है साथियों में पिछले दस वर्सों में देश ने विकास की जो रप्तार पकड़ी है उसे देखकर दुनिया है दुनिया के लोग जब भारत आते हैं तो कहते हैं भारत बदल रहा है आप भी आते हैं तो ऐसा ही लगता है ना वो ऐसा क्या आप देख रहे हैं वो देख रहे हैं कि भारत का काया कल्प भारत का नव निर्मान वो साप साप देख पा रहे हैं जब भारत जी ट्वेंटी जैसे सफल आयोजर करता है तब दुनिया एक स्वर से बोल उड़ती है अरे भारत तो बदल रहा है जब भारत स्रिफ दस वर्सों में अपने एरपोर्ट के संख्या को बढ़ा कर दो गुना कर देता है तो दुनिया कहती है बाकई भारत बदल रहा है जब भारत सरफ दस सान में चालीस हजार किलोमेटर से ज़्यादा यहां कड़ा याद रख रहा है चालीस हजार किलोमेटर से ज़्यादा रेल लाइन का इलेक्ट्रिफिकेशन कर देता है तो दुनिया को भी भारत के पावर का एहसास होता है उनको लगता है देश भदल रहा है आजब भारत डिजिटल पेमेंट्स के नए रिकॉर्ड बना रहा है आजब भारत एल बन पॉइंट से सूरज की परिक्रमा पूरी करता है आजब भारत दुनिया का सबसे उंचा रेलवे ब्रिज बनाता है आजब दुनिया के सबसे उंची स्टेच्चू बनाता है तो दुनिया कहती है वाकई भारत बदल रहा है और भारत कैसे बदल रहा है कैसे बदल रहा है भारत बदल रहा है क्योंकि भारत अपने 140 करोड नागरिकों के सामर्थ पर भरोसा करता है अब भारत बदल रहा है क्योंकि 140 करोड भारत अब भारत को विक्सित देश बनाने का सपना संकल्प लेकर के पूरा करना चाहते हैं इसके लिए आप लिए आप महनत करते हो हिंदुस्तान पूरा महनत कर रहा है हर किसान कर रहा है हर नवजवान कर रहा है हर गरीब कर रहा है आज दुनिया के अलग हिस्सों में जो मेरे भारतिय भाईबैन रहते हैं आप सभी भारतिय अपनी मात्र भूमी की उपलब्दियों पर सीना तान करके सरूंचा करकर करके गर्व करते हैं आप गर्व से बताते हैं कि आपका भारत आज किन बुलब्दियों को छू रहा है अपने विदेशी दोस्तों के सामने भारत का जिक्र आते हैं आप देश की उपलब्दियों की पूरी लिस्ट रख देते हैं और वो सुनते ही रह जाते हैं कि दिखाया है आज एक सो चालीश करोड भारतिय दसकों से चली आ रही समस्याओं को सुल्जाने में विश्वास करता है कारपेट के नीचे दबा करके गुजारा करना अब देश को गुवारा नहीं है दोस्तों आज एक सो चालीश करोड भारतिय हर क्षेत्र में सबसे आगे निकलने की तैयारी में जूटे रहते हैं आपने भी देखा है हम अपनी अर्थववस्ता को सिर्फ कोविड संकर से बहार निकाल करके नहीं लाएं बलकि भारत ने अपनी अर्थववस्ता को दुनिया की सबसे मजबूत एकोनोमी में से एक बना दिया हम अपने इंफ्रास्रक्टर की कम्या दूर तो कर रही रहे हैं बलकि हम ग्लोबल स्टांडर के माल्स्टोन क्रिएट कर रहे हैं हम सिर्फ अपनी स्वास्त सिवाएं सुधार रहे ऐसा नहीं है बलकि देश के हर गरीब को मुक्त इलाज की सुधा भी दे रहे हैं और दुनिया की सबसे बड़ी हेल्ट एक्शॉरंस स्कीम चलाते हैं हाई शुमार भारत यह दुनिया की सबसे बड़ी स्कीम है यह सब कैसे हो रहा है दोस्तों इसे कौन कर रहा है मैं फिर कहता हूं एक सो चालीस करोर देश वासी वो सपने भी देखते हैं संकल्पी भी करते हैं और सिद्धी के लिए जी जान से जुटे रहते हैं यह हमारे नागरिकों की महनत लगन और निश्ठा से संभव हो रहा है साथियों भारत में बडलाव सिर्फ सिस्टिम और इंफ्रास्ट्रक्चर का ही नहीं है यह बडलाव देश के हर नागरिक के हर नवजवान के आत्म विश्वास में भी दिख रहा है और आप जानते हैं सफलता की जो पहली सिड़ी होती है वो खुद का आत्म विश्वास होता है 2014 के पहले हम निराशा की गर्त में डूप चुके थे हताशान निराशा ने हमको जकड लिया था आज देश आत्म विश्वास से भरा हुआ है एक ही बिमारी के दो पेशंट अस्पताल में हो उतने ही सामर्थमान डॉक्टर हो लेकिन एक निराशा में डुबा हुआ पेशंट हो दूसरा आत्म विश्वास से भरा हुआ पेशंट हो तो आपने देखा होगा आत्म विश्वास से भरा हुआ पेशंट कुछी हफ्तों में ठीक होकर कि अस्पताल से बाहर आता है निराशा में डूबा हुआ पेशन को किसी और को उठा के लेकर जाना पड़ता है आजदेश आत्म विश्वास से भरा हुआ है और ये हिंदुस्तान की सबसे बड़ी पूजी है आपने भी हाल में टी ट्वेंटी बुल कप में और मुझे पक्का विश्वास है यहाँ भी आपने उस विक्टरी को सेलिब्रेट किया ही होगा किया था और ने किया था गर्व हो रहा था और ने हो रहा था बुल कप को जीतने की असली स्टोरी जीत की यात्रा भी है आज का युवा और आज का युवा भारत आखरी बॉल और आखरी पल तक हार नहीं मानता है और विजय उनी के चरण चुमती हैं जो हार मानने को तयार नहीं होते हैं यह भावना सिर्फ क्रिकेट तक सिभित नहीं है बलकि दूसरे खेलों में भी दिख रही हैं कि बीते सालों में हम इंटरनेशनल टूर्नमेंट में हमारे एफलेट्स ने एक्तियासिक प्रदर्शन किये हैं इस बार पैरिस ओलिम्पिक में भी भारत की तरप से एक शांदार टीम भीजी जा रही है आप देखेगा पूरी टीम सारे एफलेट्स कैसे अपना दम दिखाएंगे भारत की युवाश्शक्ति का यही आत्मविश्वास भारत की असली पूंजी है और यही युवाश्शक्ति भारत को 21 सदी की नई उचाईयो पर पहुचाने का सबसे बड़ा सामर्थ दिखाती है साथियो आपने चुनाव का महुल भी देखा होगा टीवी पर देखते होंगे चुनाव कैसा चल रहा है कोन क्या कह रहा है कोन क्या कर रहा साथियो चुनाव के दौरान में कहता था कि बीते दस सालों में भारत ने जो विकास किया वो तो सिर्फ एक ट्रेलर है आने वाले दस साल और भी फास्ट ग्रोथ के होने वाले हैं सेमी कंडुक्टर से एलेक्ट्रोनिक्ट मेनिफेक्टरिंग तक ग्रीन हाइड्रोजन से एलेक्ट्रिक वेहिकल तक और वर्ल क्राज इंफ्रस्ट्रक्टर भारत की नई गती दुनिया के विकास का और मैं बहुत दिम्मेवारी से कह रहा हूँ दुनिया के विकास का अध्याय लिखेगी आज ग्लोबल एकोनामी की ग्रोथ में फिप्टिन परसेंट भारत पंट्रिबूट कर रही है आने वाले समय में इसका और ज़्यादा विस्तार होना तय है ग्लोबल पावर्टी से लेकर क्लाइमेट चेंज तक हर चैलेंज को चैलेंज करने में भारत सबसे आगे रहेगा और मेरे तो डीने में है चुनोती को चुनोती देना कर दो जो में रहे है कर दो जो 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 सी आविट बस यही प्यार जो है ने दोस्तों जब देश वास्व के साथ दुरी का अवकासी नपो जो सोच लीडर के मन में चलती है वही सोच जब जन मन में होती है ने तो अपार उर्जा जनरेट हो जाती है दोस्तों और यही मैं देख रहा हूँ यहां पर साथियों मुझे खुशी है कि ग्लोबल प्रोस्परिटी को नई उर्जा देने के लिए भारत और रूस कंदे से कंधा मिलाकर चल रहे हैं यहां मोजूद आप सभी लोग भारत और रूस के समंधों को और नई उंचाई दे रहे हैं आपने अपनी महनत से अपनी इमानदारी से रूस के समाज में अपना योगदान दिया है सात्यों में दसकों से भारत और रूस के बीच जो अनोखा रिष्टा है उसका कायल रहा हूँ रूस सब्द सुनते ही हर भारतिये के मन में पहला शब्द आता है भारत के सुख दुख का साथी भारत का भरोसे मन दोस्त हमारे रुष्यन फ्रेंड्स इसे दुरुजवा कहते हैं और हम हिंदी में इसे रूस में सर्दी के मौसम में टेंपरेचर कितना ही माइनस में नीचे क्योंने चला जाए भारत रूस की दोस्त हमेशा प्लस में रही है गर्ब जोशी बरी लेका यह रिस्ता मिच्यल ट्रस्ट और मिच्यल रिस्पेक्ट की मजबूत नीव पर बना है और वो गाना तो यहां के घर घर में कभी गाया जाता था सर पे लाल टो पी रूसी फिर भी फिर भी यह गीत बले ही पुराना हो गया हो लेकिन सेंटिमेंट्स एवर ग्रीन है पुराने समय में श्रीमान राजकपूर श्रीमान मिथुन्दा ऐसे कलाकारों ने भारत और रूस की संस्कूति की दोस्ति को मजबूत किया बारत रूस के हमारे रिस्तों को हमारे सिनेमा ने आगे बढ़ाया और आज आप सभी भारत रूस के रिस्तों को नई उंचाई दे रहे हैं हमारे रिस्तों की द्रड़ता अनेक बार परखी गई है और हर बार हमारी दोस्ती बहुत मजबूत होकर के उभरी है साथियों भारत रूस की इसी दोस्ती के लिए मैं विशेश रूप से मेरे प्रियम मित्रा प्रस्डेंट पुटीन की लेडर स्विकी पी स्तराना करूंगा उन्होंने दो दसक से ज़्यादा समय तक इस पार्ट्रसिप को मजबूती देने के लिए शांदार काम किया है बीटे दस सालों में मैं चठी बार रश्या आया हूँ और इन सालों में हम एक दूसरे से सत्रा बार मिले हैं ये सारी मिटिंग ट्रस्ट और रिस्पेक्ट को बढ़ाने वाली रही है जब हमारे स्टूडेंट्स संगर्ष के बीच फसे थे तो प्रसिज़न्ट पुटीन ने हुए वापस भारत पहुंचाने में हमारी मदद की थे मैं रूस के लोगों का मेरे मित्र प्रसिज़न्ट पुटीन का इसके लिए भी फिर से आभार व्यक्त करता हूँ साथियों आज बड़ी संख्या में हमारे नवजवान रशिया में पढ़ाई के लिए आते हैं मुझे बताया गया है कि यहां अलग-अलग राज्यों की एसोशेशन भी है इससे हर राज्यों के त्योहारों खानपान भाषा बोली गीत संगीत की विविदिता भी यहां बनी रहती है आप यहां होली दिवाली से लेकर हर्त और हार धुम-धाम से मनाते हैं भारत के सोतंत्रता दिवस को भी यहां उत्साह और उमंग से मनाये जाता है और मैं आशा करूँगा इस बार 15 अगस तो और शामदार होनी चाहिए पिछले महने इंटर्णेशनल योगडे पर भी हजारों लोगों ने हाँ पाटिसिपेट किया मुझे एक और बात देखकर और भी अच्छा लगता है यहां जो हमारे रश्यन दोस्त है वो भी उन तोहारों को मनाने के लिए उतने ही जोच से आपके साथ सामील होते हैं यह people to people connect सरकारों के दाइरे से बहुत उपर होता है और वो एक बहुत बड़ी ताकत भी होता है और साथियों इसी positivity के बीच मैं आप से एक और good news भी share करना चाहता हूँ आप सोथते होंगे कौन से good news आई है कजान और युका तेरिन भूर्ग में दो नए कांसलेट खोलने का अंदिर ने लिया गया है इससे आना जाना और व्यापार कारोबार और आशान होगाए साथियों हमारे संबंधों का एक प्रतीक अस्त्राखान का इंडिया हाउस भी है 17 वी शताबदी में गुजरात के व्यापारी वहां बसे थे जब मैं गुजरात का नया नया मुख्यमंत्री बढ़ा था तब मैं वहां गया था दो साल पहले नौर्ट साउट ट्रांस्पोर्ट कोरिडोर से पहला कॉमर्शियल कंसाइनमेंट भी यहां पहुचा यह कॉरिडोर मुंबई और अस्त्राखान की पॉर्ट सीटी को आपस पे जोड़ता है अब हम चेंजने व्लादी वास्तोक इस्टन मेरिटाइम कोरिडोर पर भी काम कर रहे हैं हम दोनों देश गंगा बोलगा डायलोग अप सिविलाइजेशन से एक दुधरे को रीडिस्कवर कर रहे हैं फ्रेंट्स, 2015 में जब मैं यहां आया था तब मैंने कहा था कि 21 वी सदी भारत की होगी तब मैं कह रहा था आज दुनिया कह रही है दुनिया के सभी एक्सपर्ट्स उनके बीच में इस विशे में कोई विवाद नहीं रहा है सब कहते हैं 21 वी सदी भारत की सदी है आज विश्वबंधों के रूप में भारत दुनिया को नया भरोसा दे रहा है भारत की ग्रोइंग केपबिलिटीज दे है पूरी दुनिया को स्टैबिलिटी और प्रोस्परिटी की उम्मीद दी है न्यू इमर्जिंग मल्टिपोलर वर्ल और बे भारत को एक मजबूत पीलर के रूप में देखा जा रहा है जब भारत पीस डायलोग और डिप्लोमसी की बात कहता है तो पुरी दुनिया सुनती है जब भी दुनिया पर संकट आता है तो भारत सबसे पहले पहुँचने वाला देश बनता है और भारत दुनिया की उम्मीदों को पूरा करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ेगा लंबे समय तक दुनिया ने एक influence-oriented global order देखा है आज की दुनिया को influence की नहीं confluence की जरूरत है यह संदेश समागमों और संगमों को पूजने वाले भारत से बहतर भला कौन समझ सकता है कौन दे सकता है साथियों आप सभी रूस में भारत के brand ambassadors है जो यहां mission में बैठते है न वो राज़दूत है और जो mission के बाहर है न वो राश्ट्रदूत है आप ऐसे ही रूस और भारत के रिस्तों को मजबूत बनाते रहें साथियों साट साल के बाद हिंदुस्तान में कोई सरकार तीसरी बार चुनी जाए यह अपने आप में बहुत बड़ी बात है लेकिन इस चुनावों में सबका ध्यान सारे कैमेरा मोदी पर लगे रहे उसके कारण कई और महत्वपून घटनाओं के तरफ लोगों का ध्यान नहीं गया जैसे इस चुनावों के समय चार राज्यों में भी चुनाव हुए अरुनाचल प्रदेश, सिक्किम, आंद्र, उडिशा और इन चारो राज्यों में एंडिए क्लीन स्वीप बहुमत के साथ विजयी हुआ और अभी अभी तो महाप्रभू जगनाच जी की आत्रा चल देगी है जाय जगनाच उडिशा ने तो बहुत बड़ा रिवलूशन किया है और इतले मैं भी आज आपके बीच में उडिया स्कार प्रेन के आया हूँ साथियों आप सब पर महाप्रभू जगनाच जी के आशिरवाद बने रहे आप स्वस्त रहें आप सम्रुद्ध रहे इसी कामणा के साथ मैं आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ और ये अमर प्रेम की कहानी है दोस्तों ये दिनों दिन बढ़ती रहेगी सपनों को संकल्प में बदलती रहेगी और हमारे कठोर परिश्रम से हर संकल्प सिद्धी को पार करके रहेगा इसी विश्वाद के साथ मैं फिर एक बार आपका रदय से बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ बरतात बोलिये भारत माता की बंदे मातरम मातरम बाद बाद धन्वार मैं समर्ष्थ भारतिय समुदाई की ओर से माननिय प्रिधान मंत्री जी का आभार व्यक्त करती हूँ कि उन्होंने अपने अती व्यस्त कारेक्रम से नस